दोस्तों आप दुनिया में कहीं भी चले जाएं आपको कुछ बेहद खतरनाक सडकें जरूर देखने को मिलेंगी लेकिन आज मैं जिन सडकों के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ वो दुनिया की सबसे खतरनाक सडके हैं और इन खतरनाक सड़कों पर ड्राइविंग करना कोई मजाक नहीं है क्योंकि इन पर ड्राइविंग करने के लिए मौत से खेलना पड़ता है तो दोस्तों तयार रहें क्योंकि आज मैं आपको ऐसे ही दुनिया की साथ सबसे खतरनाक सड़कों पर घुमाने लेके चल रहा हूँ हेलो दोस्तों मैं हूँ सूरज और आप देख रहे हैं सीक्रेट किंग साइबेरियन रोड टू यकुत्सक रसिया दोस्तों रसिया की इस रोड को दुनिया की सबसे ठंडी सड़क का दर्चा दिया गया है क्योंकि यहां का मौसम बहुत ही ज्यादा ठंडा होता है जैसकि आप इस वीडियो में देख सकते हैं इस सड़क के चारो तरफ जहां तक आप जाएंगे वहां तक सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आएगी क्योंकि यहां पर पूरे साल बर्फ बारी होती है और टेंपरेचर लगभग माइनस पचास डिगरी के आसपास हमेशा बना रहता है और दोस्तों अगर यहां पर आपकी गाड़ी बंध हो जाए तो जल्दी स्टार्ट नहीं होती इसलिए लोग अपनी गाड़ियां यहां हमेशा चालू ही रखते हैं और कहीं गलती से आपने अपनी गाड़ी रात भर ऐसे ही खुले आसमान की नीचे छोड़ दी तो सुबा वो आपको बर्फ से धकी हुई नजर आएगी दोस्तों इतने ठंडे स्थान पर सर्वाइब करना हर किसी के बस की बात नहीं इसलिए इस जगा को दुनिया की सबसे खतरनाक जगोहों में से एक माना जाता है गूओल यांग टनल रोड चाइना दोस्तों ये टनल रोड चीन में है जो दुनिया की सबसे खतरनाक सुरंगों में से एक है तैहंग पाड़ियों को बीट से तोड़ कर बनाई गई इस गोल यांग टनल का निर्माण 1922 में किया गया था इससे पहले इस पर सिर्फ पैदल चलने की ही गुण जाइस थी और ये रास्ता हुईकसियान, जिंजियांग और हेनान प्रांतों के गाउं को जोड़ता था इन क्षेत्रों में जाने के लिए यहां के लोगों को करीब 720 खड़ी पहाड़ियों पर बने रास्तों को पार करना होता था रास्ते के बीच बीच में बनी सीडियां बेहत खतरनाग थी, वो बहुत खड़ी, सकरी और बिना रेलिंग की थी इन परिप्षानियों को देखते हुए गाउं के लोगों ने पहाड़ियों में टनल खोदने का फैसला किया गाउं के मुख्या ने अपनी बगरियां और दवाईयां बेच कर हथोड़ा और बाकी औजार खरीदे तेरा लोगों ने इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया और 1200 मीटर लंबी टनल को खोदने में 5 साल लगे ये टनल 5 मीटर उची और 4 मीटर चोड़ी थी इस टनल के निर्माड में 12 टन की ड्रिल रॉड और 4000 हथोडों का इस्तेमाल हुआ था एक माई 1977 को ये टनल खोला गया यहां टनल की दिवार में 30 अलग-अलग आकार की खिड़किया है जो चीन में परियटकों के आकरशन का केंद्र है जब सबसे खतरनाक रोड की बात हो रही हो तो टरोको जोर्ज रोड उस लिस्ट में ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि यह भी खतरनाक होने में किसी और से कम नहीं है इस रोड पर ड्राइविंग करना बहुत ही एडवेंचरस है और जहां एडवेंचर हो वहां खतरा ना हो ऐसा कैसे हो सकता है दोस्तों पहाडों से घिरा यह रोड इसके सक्रे मोड की वज़ह से और भी खतरनाक हो जाता है इसका सबसे खतरनाक मोड तब आता है जब गाडियां एक खोदे गए चटान के नीचे से गुजरती है इसके नीचे खड़े लोगों को हमेशा यह मैसूस होता है कि यह चटान गिरने वाली है इस राष्टे पर कई जगा ऐसे मोड आते हैं जहां पर दूसरी गाड़ी दिखाई नहीं देती जिसकी वज़ह से गाड़ियां एक दूसरे से टकरा जाती है अट्लांटिक ओशन रोड नौर्वे दोस्तों यह अट्लांटिक ओशन रोड दुनिया की सबसे खतरनाक सड़कों में गिना जाता है आप देख सकते हैं किस तरह से इस रोड के दोनों तरफ समंदर है और समंदर से उठती तेज लहरें इस सड़क को भीगा दे रही हैं दोस्तों नौर्वे में समुत्र के उपर बना लगभग 8.5 किलोमेटर का ये खतरनाक रोड 7 जुलाई 1989 को चालू किया गया था जोकि रोड ट्रिप के लिए बेस्ट जगा है लेकिन यहां हर कदम पर खत्रा मौजूद है इसलिए अगर आप एक अनुभवी ड्राइवर हैं तभी यहां ड्राइविंग करें नहीं तो आपकी एक छोटी सी गलती आपको मौद के घाट उतार सकती है अगर आपकी कार ब्रिट से बाहर गई तो समझो आप कार के साथ समुद्र की गहराईव में नजराओबे पसुबियो रोड इटली की ये सबसे खतरनाक सड़क पसुबियो एक बहुत ही प्राचीन सड़क है पसुबियो रोड आलपस के सबसे अविस्वस्निय द्रिश्यों और पावन हाथ नकासीदार सुरंगों के लिए भी दुनिया भर में प्रसित है जिनका द्रिश्य आप राष्टे में सफर के दौरान देख सकते हैं दुनिया की सबसे खतरनाक सड़कों में से एक इस सड़क को सरकार ने कई मौकों पर बंद करने की कोशिस की लेकिन ये एक एडवेंचरस सफर होने के नाते यहां लोग पहुँच ही जाते हैं इस रोड पर ड्राइविंग करने के लिए बहुत ज़्यादा सावधानी की जरूरत होती है यदि ड्राइवर जरा भी लापरवाही करता है तो समझो दुरगटनाग घटी और यहां बेतु के ढंग से मोटर साइकल चलाने वाले इसे और भी खतरनाग बना देते हैं स्कीपर्स कैनियन रूड न्यूजीलेंड न्यूजीलेंड की स्कीपर्स कैनियन रूड दुनिया की सबसे खतरनाग सडकों में से एक है यहां पर लाइफ इंसूरेंस के बिना ड्राइविंग ना ही करें तो बहतर है दरसल इस सड़क पर हर वो खत्रा मौजूद है जो जानलेवा हो सकता है यह सड़क बहुत ही ज़्यादा सक्री है जिसे यह सड़क और भी ज़्यादा खतरनाग हो जाती है कहीं पर अंधे मोड हैं तो कहीं पर गहरी खाई ऐसे में कोई मामुली एक्सीडेंट से भी बुरी तरह घयल हो सकता है इस रोड पर गदम गदम पर घत्रा है और यह रोड इतनी सक्री है कि इस पर दो गाड़ियां एक साथ नहीं जा सकती ऐसे में किसी एक को अपनी गाड़ी साइड में करना होता है ताकि दूसरी गाड़ी गुजर सके ऐसी हालत में एक्सिडन्ट के चांसेस और भी बढ़ जाते है जेम्स डाल्टन हाइवे अलासका दुनिया की सबसे खतरनाक सड़कों में से एक है युएसे का ये जेम्स डाल्टन हाइवे रोड इस सड़क पर मौसम की मार बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है जिसकी वज़ा से गाड़ियां फिसलती हैं और गाड़ियों के फिसलने से एक्सिडेंट भी होते हैं 414 मील लंबे इस हाइवे के आसपास सिर्फ और सिर्फ बर्फ मौझूद है यहां तीज हवाएं और छोटी-छोटी चट्टाने आपके वाहनों के मार्ग में बाधा बन दी है दोस्तों यह रास्ता बहुत ही सूनसान है अगर आपको यहां कोई इमर्जन्सी हो गई तो मदद मिलने में आपको 3-4 दिन लग सकते हैं जेमस टाल्टन हाइवे पर लगभग 300 दुर घटनाएं प्रती वर्ष देखने को मिलती है पैसेज डू गोईस, फ्रांस दोस्तों फ्रांस की यह सड़क समंदर के बीच बनी है और तकरीबन 4.5 किलोमेटर लंबी है और यह दिन में 2 बार सिर्फ 2 घंटे के लिए ही नजर आती है बाकी समय यह सड़क टाइड यानी जवार के चलते पानी में डूबी रहती है यह सड़क में लेंड को नोईर मोटियार आइलेंड से जोडती है कभी-कभी सड़क नजर ना आने की वज़ा से इस रोड से गुजरने वाली गाडियां रोड से हट कर समंदर में उतर जाती है और कभी-कभी पानी की तेज लहरें रोड पर चलने वाली गाड़ियों को समंदर में धकेल देती हैं जिसकी वज़ा से इस सड़क पर हर साल कई लोग हाथसे का शिकार होते रहते हैं दोस्तों इन में से आप कौन सी सड़क पर सफर करना चाहेंगे? हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ये वीडियो डेंजरेस रोड्स का पार्ट टू है और अगर पार्ट वन अभी तक आपने नहीं देखा है तो उपर आई बटन से या डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है आप जाकर देख सकते हैं और एंड स्क्रिन से भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों ऐसी ही दुनिया में और भी बहुत सी खतरनाक सड़के हैं क्या आप इसका पार्ट 3 चाहते हैं? अगर चाहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सबस्क्राइब भी कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहें दोस्तों हम फिर मिलेंगे ऐसे ही एक और रोमांचक वीडियो के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें बाई बाई